जैनब, कहां हो कल से, पार्टी के बारे में तो कुछ बताया ही नहीं पार्टी थी यार कजन तुमने हमें पार्टी का क्यों नहीं बताया, हम भी तुम्हारे साथ चलते अरे, हम भी थोड़ा नाची लेते वहाँ कामोश हो जाओ तुम्हें क्या है किसी की पार्टी से जैनब आप मुझे इस तरह घूर के मत देखा करें हर बात में मेरा हाथ नहीं होता है जैनब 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 मेनी बात तो सुनो रुको ना मुडो जरा मामला क्या है क्या हुआ है तुम्हें कुछ नहीं हुआ है माम क्या मतलब कुछ नहीं हुआ जरा मेरी तरफ एक दफ़ा देखना मेरी आँखो में देखो मेरी आँखो से छुप नहीं सकते ओफ माम मा को ओफ नहीं करते लड़की इनफ जल्दी बता ऐसा भी हिव क्यों कर रही हो? मैं बिलकुल पहले जैसी हूँ माम, आप फिकर ना करें फिकर ना करूँ तो और क्या करूँ? एक तो आपकी बाते मुझे बिलकुल समझ नहीं आती, कहां से किस बात कुछ जोड़ देती हैं आप इतना चड़कियों रही हो, क्या बात है? दाल में ज़रूर कुछ काला है क्या? मुझे नहीं बताया तो, बहुत बुर अप्न सोगी तुम यार माम, क्या बातें कर रही है ये? जैसी बातें तुम कर रही है क्या मतलब मेरी तरह कर रही है? जैसे बात है, जैसे तुम कर रही हो, अच्छा वक्जाया मत करो, चल्दी बताओ, असल बात, वो जो नाजली है ना, अजान जिसे तलाग दने वाला है वो, यह जिससे शादी करने वाला है भाई, देखो जैनब मैं सच कह रही हूं तुम्हे इस बार पत्थमीजी की ना, तो धपड लग जाएगा तुम्हें, मॉम, नाजली और सनम एक ही इनसान है, सुना, सनम आज तक हम सबको बेवकूफ बना रही थी, उसने ही घर खरीदा और कमपनी खरीदी, भाई को सर्विंट कौर्टर में पेज़ा, जानती है इस सब की वज़ा इंतकाम था मॉम, अब अप इसे खलती हो गई, सारा क्रेडिट तो खान सामा को जाता है, इसे आईशा गुल का तालुब भी सफरान से ही है, अरे वहां से कहां से हो, इसमत, हिकमत, और फात्मा आपाभी यह सब जानते थे, अब देखो मैं उनका क्या हशा करती हूँ, नान सार्मा, नान सार्मा, नान भाई ने वादा करवाया था कि मैं इस बात किसी को नहीं बताऊंगी, वरना मुझे पच्ताना पड़ेगा, प्लीज समझें आप लेकिन बेटा, यह कैसे हो सकता है, मैं कैसी यह सब बर्णाश करणूँ मॉम बिलकुल हो सकता है, क्योंकि आप वो और अपने जिस अपनी खुद की बेटी को किड्नाप करवाया था, आपको आदत है यह ड्रामे करने की, समझी? ताने दे रही है, मा को ताने देने लगी है, वा, कमान है झाल